स्टापलस की शो ये रिष्टा क्या कहलाता है कि कहानी में लॉक्टाउन के बाद आपको धेर सारा ड्रामा देखने के लिए मिलेगा शो के मेकर राजन शाही ने फैसला लिया है कहानी में नए नए ट्विस्ट एंट टॉन्स लाने का जहाँ पर बहुत जल्द कार्तिक और नाइरा की बेटी काईरा से होगी आपकी मुलाकात जी हाँ काईरा जिंदा है ये बात कार्तिक और नाइरा को पता लग जाएगी और हैराने की बात तो ये है कि उनकी ये बेटी किसी और की नहीं बलकि आदित्य के पास होगी वेल आदित्य को भी अब आप शो का हिस्सा बनते हुए देखेंगे जो कोशिश करेगा कार्थिक और नाईरा की जिंदगी में बहुत सारी परेशानिया लाने की आदित्य की वज़व से ही कार्थिक और नाईरा से दूर होई थी ये बात ये दोनों जान जाएंगे यह तो कहानी में हमने लीप के सीक्विंस बहुत देख ले हैं कभी 10 साल का लीप कभी 5 साल का लीप तो कभी 2 साल का लीप लेकिन इस बार राजन शाही लीप से अलग हट कर लेकर आ रहे हैं विलन आदित्य की धम्माकेदार एंट्री को जो शो की कहानी दिल्शस्प बनाने वाला है वहीं शो में एक और नई एंट्री होने वाली है एक नया चहरा नजर आएगा कीरती के रूप में अक्ट्रिस मोहना सिंग को बहुत जल टीवी टाउन का कोई नया चहरा रिपलेस करेगा कीरती का किरदार भी शो में होगा शुरू तो दिखेर इस नए ट्रैक के बारे में आपका क्या खयाल है काईरा की एंट्री शो में कौन सा नया ड्रामा लेकर आएगी इस बारे में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं For more serial updates and gossips, subscribe टेली नेटवर्ग